निटिंग ट्यूटर चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें इस बेल आइकन को हमारी लेटिस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए hi friends welcome to knitting tutor आज मैं आपके लिए यह लेकर आई हूँ दीए सिंगल कलर का dizeign है यह बनाना बताउंगे आज मैं इस डिसाइन को आप कई तरी कैसे टाल सकते हैं जिसे आप बचण के स्वेटल में हमी डाल सकते हैं कई तरी कैसे आप इसको डाल सकते हैं जैसे कि आप ये थोड़ा डिजाइन डालिए, इसके बाद फिर थोड़ा प्लेन बनाईए, फिर थोड़ा डिजाइन डालिए, आप इसे इस तरह भी डाल सकते हैं, आप इसे पूरे में भी डाल सकते हैं, या आप इसे थोड़ी थोड़ी पट्टियों में भी डाल सकते हैं, फिर बिच में प्लेन पट्टी या फिर इधर डिजाइन इस तरह से भी डाल सकते हैं आप इसको यह दिखिए यह मैं बनाना बुताती हूं आपको इसको हम उल्टी सलाई से शुरू करेंगे हम बॉद्र के बाद बुणना शुरू करते हैं तो हम इसको उल्टी सलाई से शुरू करेंगे दिखिए है कि बुनिंगे और दागय लेंगे और ये फंदा बिना बुना ले- इसके बाद इसे नाज सलाई के उपर से आगे लेना है और फिर एक फंदा उलं ना है पिर एक पंदा बिना बुना लेना है, दागा ऐसे आगे लेना है, पिर एक पंदा बुना है, दाब बिना बुना लेंगे एक पंदा, पर ये सलाई के उपर से लेंगे, एक पंदा उल्टा बुनेंगे, पिर एक पंदा बिना बुना लेंगे, एक पंदा बुनेंगे पिर एक पंदा बिना बुना लेंगे दागा आगे लेंगे यह तरह से पूरी सलाई हो जाएगी चार सलाई का डिजाइन है यह कि एक सलाई हो चुकी है हमारी दोनी की दाएगे ऐसे यह बना लेंगे और यह नियुदाओ और इसके उपर से यह नंदा या था इसको इधर से भी यह बिना बना लेँगे धीत द्र अब्र जो ल्यंखत हुआ हvision यह नहीं ते लिए हम लेगे एक यह उपर से आयो वह फंदा और एक जो हमने बिना बुना लिया था वह फंदा दोनों इस बार भी यह बिना बुना ले लेंगे और ऐसे सलाई के उपर से दागा लेंगे और एक तंदा उल्टा उनेंगे ये बिना बुना लेंगे सलाई के ओपर धाला लेंगे ये पूरी सलाई हम यसी तरह से करेंगे अब हम तीसरी सलाई करेंगे ये फंदा हमें ऐसे बुनना है और ये दो फंदे ये वाला फंदा भी ना बुना लिया हमने दोनों सलाई में और ये दो फंदे सलाई के उपर से आए ये तीनों हमें एक साथ बुनने है ये एक पंदा फिर उटा बनेंगे दागा पीछे लेंगे तीन फंदों का एक पंदा पनाएंगे दागा आगे लेंगे एक पंदा उल्टा दागा पीछे और तीन पंदों का एक पंदा दागा आगे एक पंदा उल्टा और तीन पंदों का एक पंदा यह पूरी सलाई इसी तरह से करनी है यह मारी तीन सलाई होई अब चौती सलाई यह करनी है यह देखे शुरू के दो पंदे हम ऐसे ही बना लेंगे यह हमें सीधा पंदा दिख रहा है यह देखे और यह उल्टा दिख रहा है गुरत दिखरे वसको उल्टा होनेंगे जो सिधा दिखरे वसको सिधा होनेंगे यह जी विसलाए में पूरी असे करनेए इक पंदा उल्टा, इक पंदा सिधा एक बंदा उल्टा को एक बंदा सीधा एक बंदा सीधा इक बंदा सीधा है इसके बाद हम फिर से इसी डिजाइन को रिपीट करेंगे यह पंधा म Keeping theन भूब लेंगे घर बबूद करनें कि और यह पंधा गॉदुन स्वर्श इjak भर पीछे लहां कि आई है कि कि आःगा आगी रहेगा स्वरी इसे आःगा बेना वुना लेंगे सलाई के उपर से फंदा डालेगे एक पंदा उठा उलटा बुरहेंगे ये बीना भुणा लेंगे सलाई के उपर से फंदा लेंगे ये सलाई हूं इसी तरह से करेंगे पूरी यह सेधी से लाई है सेधी में भी यही करना है यह पंदा बुना हुआ यह बेना बुना है इसको ऐसे उतार लेंगे धागा अगे लेंगे एक पंदा उल्टा बुनेंगे फिर इसको बिना बुना लेंगे इसे सलाई के उपर से धागा अगे लेंगे एक पंदा उल्टा बुनेंगे यह बिना बुना लेंगे यह सलाई के उपर से लेंगे एक पंदा उल्टा बुनेंगे फिर ये उल्टे से लाई, ये तीनों फंदे साथ में लेकर बुलने हैं, एक फंदा उल्टा, तीनों फंदों का एक फंदा, एक फंदा उल्टा, ये तीन फंदों का एक फंदा, फिर एक फंदा उल्टा, ये दखें, ये हम सीधी सलाई फिर ये तरह से करेंगे, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, ये एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, ये तुल्टा इनी तक करने हैं, यह देखिए इसको हम इसी तरह से बार बार रिपीट करते जाएंगे यह आपको मेरा डिजाइन पसंद आए हूँ तो इसे लाइक करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें थेंक यू बार चैनल सब्सक्राइब करें